Hello Students, आज हम 3 ताल की एक तिहाई सीखेंगे, ठीक है ना? तो नित्य की तिहाई है, तिहाई की डेफिनिशन आपको पता हैं, मैं फिर से बताती हूँ नित्य के बोलों का कोई भी समूँ, छोटे से छोटा समूँ जिसको हम तीन बार लगातार बोते हैं सम से शुरू करके सम पे खतम होता है तो उसे हम तिहाई केता है ठीके बच्चों? तो आज हम तिहाई सीखेंगे जिसके बोल इस प्रकार से हैं मैं आपको बोलके बताती हूँ ठीक है इसको हम तीन बार लगातार बोलेंगे और उसके बाद आप प्रणाम करके तयार होई जो होईएगा और मैं आपको इसका अंग बताऊंगी तो आप मैं पढ़के बताती हूँ आपको कैसे ताथे दे दाथे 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 तका तकीट तका ता ठा ठा ठीक है बच्चों तो अभी आप यह जो बोल मैंने बोला है इसको अपनी कॉपी में लिख लीजे और तयार हो जाए निर्ति करने के लिए मैं इसके कैसे पैर चलने हैं कैसे हाथ चलने वह आपको दिखाऊंगी ठीक है बच्चों और जो यह पैर मारते हैं ठीक है तयार हो जाएंगे आप तो बच्चों रेडी है अपनी उत्पत्ती बुद्रा में चलिए अभी हम इसको शुरू करते हैं ठीक है इसको हम करेंगे पर उसके बाद पर उसके बाद जैसे आप ट्राम करते थे न उसी तरह करेंगे तरका क्या है तरकी तरका आपको उपर देखना है और एक दो तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच छे साथ ठीक है आया समझ में मैं फिर से बताती हूँ अब ताधा में लेफ्ट हैंड और लेफ्ट पैर ता बोड़ी स्ट्रेट रहेगी सिर्फ गर्दन भूगेगी ता और धा ठीक है अब यह मैं फूरा तीन बर आपको करके दिखाती हूँ ज्यान से देखिए ताधी देख साथे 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 देख मेरे ख्याल से आपको समझ आगया होगा इसको किस तरह से करना है ठीक है ना तीन ताल की तदकार करते हुए इसको रोज प्राक्टिस कीजिए अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले डेसल के साथ